हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Rajnitik Vvigyan में और मैं रेणुका सिंह। आज हम बात करेंगे वोटर आइडेंटिटी कार्ड की। तो चलिए शुरू करते हैं। भारतीय मतदाता पहचान पत्र भारत के वयस्क अधिवासियों के लिए भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा जारी एक पहचान दस्तावेज है, जो कि 18 वर्ष पूरा होने के पश्चात नागरिकों को दिया जाता है। यह मुख्य रूप से किसी भी प्रकार के चुनावों में अपना मत डालते समय भारतीय नागरिकों के लिए एक पहचान प्रमाण के रूप में कार्य करता है। यह अन्य उद्देश्यों जैसे मोबाइल फोन, सिम कार्ड खरीदने या पासपोर्ट के लिए आवेदन करने के समय पहचान, पता और आयु प्रमाण के रूप में भी कार्य करता है। यह भूमि या वायु द्वारा नेपाल और भूटान की यात्रा करने के लिए एक यात्रा दस्तावेज के रूप में भी कार्य करता है। इसे इलेक्शन पिक्चर आइडेंटिटी कार्ड यानी EPIC के रूप में जाना जाता है, जिसे हिंदी में कहा जाता है चुनावी फोटो पहचान पत्र। इसे मुख्य चुनाव आयुक्त t.n. seshan के कार्यकाल के दौरान पहली बार 1993 में पेश किया गया था। प्रारंभ में मतदाता पहचान पत्र नियमित कागज पर काली स्याही से मुद्रित होते थे और प्लास्टिक की परत चढ़ाए हुए होते थे, परंतु सन 2015 में भारत सरकार ने सबसे कम खराब होने वाले पीवीसी कलर वर्जन को शुरू किया, जो ISO IEC 7810 size standard के आकार के मानक के चुनावी फोटो पहचान पत्र में मतदाता का नाम, उसके द्वारा चुने गए एक रिश्तेदार का नाम जैसे उसके पिता या माता, और मतदाता की तस्वीर के साथ मतदाता पहचान पत्र नंबर होता है। कार्ड के पीछे मतदाता के घर का पता छपा होता है, साथ ही उसके निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी के हस्ताक्षर की एक छवि होती है। मतदाता निर्वाचन क्षेत्र और उस, उनके विधानसभा क्षेत्र का भी उल्लेख होता है। नई श्रृंखला में एक भाग संख्या भी होती है जो मतदाताओं के चुनाव अधिकारियों को मतदाता सूची का पता लगाने में मदद करती है। ये voter card प्राप्त करने की प्रक्रिया को देखें। voter card उन सभी भारतीय नागरिकों को जारी किया जाता है जिन्होंने 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो, मतदाता बनने के लिए सभी अर्हता प्राप्त कर चुके हो। voter card पाने के लिए भारतीय नागरिकों को जिन्होंने 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर ली है, इन्हें फॉर्म 6 भरने के साथ आईडी प्रूफ, इंडियन नेशनैलिटी, एज और रेसिडेंस के साथ आवेदन करना होता है। अयोग्य मन के भ्रष्ट प्रथाओं के दोषी या चुनाव से संबंधित अपराध वोट के लिए अयोग्य हैं। आवेदकों को क्षेत्र के अपने बूथ स्तर के अधिकारी को फॉर्म 6 जमा कराना होगा। आवेदक उस राज्य के लिए दिए गए मुख्य निर्वाचन अधिकारी की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं या सीधे राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल नाम की वेबसाइट पर भी आवेदन कर सकते हैं।
व्यक्ति अपने निवास स्थान को किसी अन्य विधानसभा क्षेत्र में स्थानांतरित करता है तो वह पिछले निर्वाचन क्षेत्र का वैध मतदाता नहीं रहता। व्यक्ति को नए विधानसभा क्षेत्र में मतदाता के रूप में नए सिरे से पंजीकृत करना होगा, इसीलिए उसे नया कार्ड जारी किया जाता है और पुराना कार्ड अमान्य हो जाता है। उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ जानकारी मिली होगी। धन्यवाद।